नमस्कार दोस्तों, स्वतंत्रता के बाद अपने देश ने कई बुरे दौर देखे हैं। अंग्रेज सोने की चिड़िया लूट कर जा चुके थे और पीछे छूट गया था वीरान जंगल, बंजर भूमि और दाने दाने को तरसते लोग। पंडित नेहरू और पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी की कृषि नीतियों की वजह से देश धीरे धीरे खाद्यान्न के मामले में आत्मनिर्भर हुआ और अन्न के मामले में इसी आत्मनिर्भरता की चरम पराकाष्ठा दिखी bjp के शीर्ष पुरुष अटल बिहारी वाजपेयी के दौर में, जब अटल जी ने इंदिरा गांधी जी की परमाणु नीतियों को आगे बढ़ाते हुए राजस्थान के पोखरण में परमाणु परीक्षण किया था, तब अमेरिका के नेतृत्व में तमाम यूरोपीय शक्तियों ने bharat पर प्रतिबंध लगाने की पुरजोर कोशिश की थी और लगा दी थी। लेकिन पूरे विश्व की टेढ़ी नजर के बावजूद bharat की आर्थिक सेहत पर कोई असर नहीं पड़ा था। पता है क्यों? क्योंकि bharat अनाज के मामले में आत्मनिर्भर था। आत्मनिर्भर था bharat उस वक्त। उस वक्त सामने रोटी का संकट नहीं था। लेकिन दोस्तों, अपना वही देश इस वक्त एक बड़े अनाज संकट की ओर बढ़ रहा है। रबी की फसल के समय आपने खाद की दुकानों पर हमारे देश के किसानों की लंबी लंबी लाइन देखी होगी। दो दिन, तीन दिन, चार दिन में लगे रहने के बावजूद जो kisan हैं उन किसानों को खाद नहीं मिला था और कुछ वहां पर उनकी मृत्यु भी हो गई थी। और अब खाद की उपलब्धता को लेकर एक और रिपोर्ट आई है। उस रिपोर्ट में इस बात की आशंका बढ़ रही है कि खरीफ की फसल, मतलब बरसात के समय लगाई जाने वाली जो फसल है, उसके समय में भी किसानों को खाद मिलने से रहा और उसका सीधा असर फसल के उत्पादन पर पड़ने वाला है, क्योंकि जो खाद है उसकी उपलब्धता नहीं हो पाई थी। इस संकट के बारे में the Indian जो एक्सप्रेस अखबार है उसने जो रिपोर्ट दी है उसके मुताबिक देश में हर साल नौ से दस मिलियन टन डी ए पी की जरूरत पड़ती है। करीब इतनी मात्रा ही यूरिया की भी पड़ती है, जरूरत होती है। इसके अलावा हर साल तकरीबन चार दशमलव पांच से पांच मिलियन टन पोटाश की खपत भी देश में होती है। लेकिन इसी एक अप्रैल को देश में डी ए पी का भंडार केवल दो पॉइंट पांच मिलियन टन था, यूरिया का भंडार बस एक मिलियन टन और पोटाश तो मात्र जी शून्य दशमलव पांच मिलियन टन ही था। स्थिति की गंभीरता पर फिर गौर कीजिएगा। दस टन डी ए पी की जरूरत है, है कितना? बस दो दशमलव पांच मिलियन टन। यूरिया की जरूरत है नौ से दस मिलियन टन, है कितना? बस एक मिलियन टन। पोटाश चाहिए चार दशमलव पांच से पांच मिलियन टन, लेकिन भंडार में है बस शून्य दशमलव पांच मिलियन टन।
अब जब देश में खाद ही नहीं तो फिर modi जी kisan को खाद देंगे कहां से? आप इस बात को बखूबी समझ रहे होंगे, लेकिन जो भक्त हैं उनकी बात ही अलग है, वो तो बात ही कुछ और करते हैं। वो तो ये भी दलील दे देते हैं कि modi जी महंगाई बढ़ा रहे हैं तो कुछ सोच कर ही बढ़ा रहे होंगे। वैसे इस मामले में वो एक वाजिब दलील दे सकते हैं कि देश दूसरे देशों से खाद का आयात करके इस कमी की भरपाई कर सकता है। अब जो अखबार है इंडियन एक्सप्रेस, इंडियन एक्सप्रेस ने इस संभावना की भी पड़ताल की। अब उस संभावना का नतीजा आंकड़ों की जुबानी समझिए, और आपको हम आंकड़ों की जुबानी समझाते हैं। खाद कंपनियों को एक टन D A P D A P विदेशों से मांगने पर करीब एक लाख दस हजार रुपए खर्च होंगे। फिलहाल बाजार में डी ए पी की कीमत प्रति टन करीब सत्ताईस हजार रुपए है। एक टन D A P D A P में सब्सिडी मिलती है तैंतीस हजार रुपए। कुल मिलाकर हुए जो आंकड़ा हम कुल मिलाएं तो होता है वो साठ हजार रुपए। मतलब माहौल में अगर कोई खाद कंपनी विदेश से एक टन डी ए पी मंगाती है तो उसे चुकाने होंगे एक लाख दस हजार रुपए, लेकिन उसे बेचने पर मिलेंगे मात्र साठ हजार रुपए। बाकी खादों का भी ऐसा ही कुछ हाल है। अब आप ही बताइए, ऐसा घाटा का सौदा कौन करेगा? एक लाख दस हजार रुपए लगाकर साठ हजार रुपए में कोई अपना माल क्यों बेचेगा? तो फिर इस समस्या का सलूशन क्या है? इस समस्या से कैसे निपटारा पाया जा सकता है? सरकार सब्सिडी के जरिए दामों के अंतर को खत्म करे, लेकिन modi जी तो मौन हैं। इस मुद्दे पर वो एक शब्द नहीं बोल रहे हैं और उनके मंत्रीगण तो वही महाजनों एन गतः स पंथा, जिस रास्ते पर माननीय modi जी उसी रास्ते पर उनके कृषि से लेकर वित्त मंत्री तक सब खाद के मसले पर खामोश। लेकिन एक दूसरे मसले पर जरूर modi जी और उनके सबसे लायक मंत्रियों में शुमार श्री पीयूष गोयल जी ने ताल ठोक दिया है। दोनों ने कहा है कि bharat अनाज के मामले में इतना धनी है कि वो पूरी दुनिया का पेट भर सकता है। उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया का पेट भर सकता है। दोस्तों, मैंने तथ्यों और तर्कों के साथ आपको खाद्य संकट की पूरी रिपोर्ट बता दी है। अनाज उत्पादन पर उसका क्या असर रहने वाला है वो भी मैंने आपको बता दिया है। अब माननीय modi जी और माननीय पीयूष गोयल जी को पूरी दुनिया का पेट भरने का दावा कर रहे हैं, उस बारे में आप ही कुछ कहिए। आपकी प्रतिक्रिया के इंतजार में मैं आपका भूपेंद्र नारायण सिंह। नमस्कार।